Hello friends, आज की वीडियो में हम सीखेंगे दो basic concepts के बारे में Friends, ये basic concept के साथ काफी ज़्यादा important भी है तो Friends, वो basic concept है hard copy and soft copy Friends, अगर आप study करते हैं, या office में job करते हैं या आपका अपना internet cafe है, या आप student है तो आपको ये पता होना चाहिए कि soft copy क्या होती है और hard copy क्या होती है, और इन में क्या difference होता है और कुछ लोग तो soft copy को soft copy document के नाम से जानते हैं और hard copy को hard copy document के नाम से जानते हैं बात तो same ही है, फिर चाहे hard copy बोले या hard copy document बोले या soft copy बोले या soft copy document बोले और friends अगर आप नहीं जानते है hard copy क्या होती है soft copy क्या होती है तो friends आज की वीडियो को देखने के बाद आपको ये clear हो जाएगा कि soft copy क्या होती है hard copy क्या होती है और इन में क्या difference होता है तो आइए friends जानते हैं और guys अगर आप हमारे computer guide channel पर first time visit कर रहे हैं तो वीडियो के नीचे red color के subscribe button को press करें और साथ ही में notification का लेक्न को on करें जिससे की channel पर आने वरे new videos का link आपको सबसे बहुते मिल सके तो आइए start करते हैं तो आइए friends जानते है hard copy और soft copy के बारे में तो friends पहले जानते है hard copy क्या होती है जो भी document जिने हम print करते हैं या पहले से print किये हों फिर चाहे वो कोई भी document क्यों ना हो जैसे कि detail marks हो सकती है, admit card हो सकता है या आपका resume हो सकता है, या date sheet हो सकती है जिने हम print करते हैं, ये सभी hard copy हैं जिने हम print करने के बार टच भी कर सकते हैं और देख भी सकते हैं और साथ में कहीं भी carry कर सकते हैं और friends कुछ और examples के साथ समझते हैं hard copy के बारे में जैसे कि books को हम read करते हैं या newspaper को read करते हैं या कोई भी magazine को read करते हैं जिने हम touch भी कर सकते हैं और देख भी सकते हैं तो friends ये सबी hard copy होती हैं तो friends, उमीद है कि आपको hard copy के बारे में समझ आ गया होगा और friends, अगर आपने इस वीडियो को भी तक like नहीं किया, तो वीडियो को like करें और friends, अब जानते हैं soft copy के बारे में तो friends, जो भी document हम laptop में create करते हैं, या computer में create करते हैं या mobile में create करते हैं जिनने हम computer या mobile की memory में save करते हैं या pen drive में save करते हैं और friends ऐसा भी हो सकता है कि कुछ documents computer या mobile की memory में पहले से save किये हो तो friends ये सभी soft copy हैं जिनने हम touch नहीं कर सकते हैं देख सकते हैं बर touch नहीं कर सकते हैं और friends कुछ और examples के साथ समझते हैं soft copy के बारे में soft copy कोई भी office की file हो सकती है फिर चाहे वो Microsoft Excel की file हो या कोई भी presentation हो या कोई भी e-book हो सकती है या किसी भी तरह की कोई भी digital file हो सकती है तो friends ये सभी soft copy हैं जिने हम touch नहीं कर सकते हैं तो friends अब जानते हैं hard copy में और soft copy में क्या difference होता है तो friends जो soft copy होती है वो computer या mobile की memory में saved होती है जिसे देखने के लिए laptop या mobile को start करना पड़ता है soft copy digital copy होती है जिसे touch नहीं किया जा सकता और जो hard copy होती है वो print की हुई copy होती है जिसे हम आसानी से touch कर सकते हैं असानी से देख सकते हैं उमीद है कि friends आपको इस वीडियो से समझ आ गया होगा कि soft copy क्या होती है और hard copy क्या होती है तो friends हमारे computer guide channel को subscribe करें और वीडियो को like करें और वीडियो को share करें मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए stay healthy, stay safe, bye bye